आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ तीखा चटपटा मज़ेदार रेसिपी। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। तो चलिए देर ना करते हुए इस रेसिपी को शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने इधर लिया है उबले हुए आलू। मैंने इसे एक घंटा पहले उबाल के रख दिया था। अब इसे कट कर लेना है। तो मैं इसे नाइफ़ के मदद से छोटा छोटा पीसेस में कट कर लेती हूँ। ये जो आलू है ये उबालने के बाद थोड़ा ज़्यादा ही सॉफ्ट हो गया है। आप थोड़ा कम भी उबाल सकते हैं। आलू थोड़ा ज़्यादा उबल गया है बोल के काटने में थोड़ा प्रॉब्लम हो रहा है। तो देखिए मैंने सारा आलू को अच्छे से कट कर लिया है। अब इसे ले चलते हैं फ्राइंग वाला प्रोसेस में। तो चलिए मैंने इधर ले लिया है एक पैन और इसके अंदर डाल देते हैं सरसों तेल। आप चाहे तो रिफाइंड ऑयल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, पर मैं ज़्यादातर सरसों तेल का ही इस्तेमाल करती हूँ क्योंकि सरसों तेल हेल्दी होती है। ऑयल को कर लेना है अच्छे से गर्म और जैसे ये गर्म हो जाए इसके अंदर डाल देंगे आलू। ऑयल में एक साथ सारा आलू नहीं डालना है, थोड़ा थोड़ा आलू डाल के फ्राई करना है। और इसे हम फ्राई करेंगे तो बहुत ज़्यादा नहीं फ्राई करना है, बस हल्का गोल्डन ब्राउन कलर आ जाए, बस इतना ही इसे फ्राई करना है। फ्लेम को मीडियम रख के आलू को अल्टी पल्टी करके फ्राई कर लेते हैं। इस स्टेज में आप चाहे तो नमक ऐड कर सकते हैं, पर मैं इसमें नमक अभी ऐड नहीं करूँगी क्योंकि आलू तो ऑलरेडी मेरा सॉफ्ट है और ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएगा, तो मैं नमक बाद में ऐड करूँगी। अब इसमें हल्का गोल्डन ब्राउन कलर आ चुका है और ज़्यादा फ्राई नहीं करना है इसको। अब इसे पैन से निकाल लेते हैं। तो देखिए मैंने सारा आलू को निकाल लिया है। अब मैंने इधर लिया है चॉप किया हुआ टमाटर, प्याज, धनिया पत्ती और हरी मिर्च। अब थोड़ा सा चॉप किया हुआ हरी मिर्च आलू में डाल देती हूँ, थोड़ा सा फ्रेश धनिया पत्ती। इसके बाद ऐड करना है चॉप्ड किया हुआ प्याज। मैं चॉप्ड किया हुआ इंग्रेडिएंट्स को थोड़ा सा बचा के रख रही हूँ क्योंकि बाद में भी और आलू के साथ इसे बनाना है। अब इसमें ऐड करते हैं चॉप्ड किया हुआ टमाटर। अब इसमें ऐड करना है लाल मिर्च पाउडर। आप जितना तीखा खाना पसंद करते हो उसी हिसाब से लाल मिर्च पाउडर ऐड कर सकते हो। उसके बाद ऐड करना है भुना हुआ जीरा पाउडर और हाफ टी स्पून चाट मसाला। अब मैंने लिया है मिक्सचर जो नॉर्मली मार्केट में मिलता है। आप चाहो तो सेव भुजिया भी यूज़ कर सकते हो, पर मैं आज इसे मिक्सचर से बना रही हूँ, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आती है। अब इसमें ऐड करना है इमली वाला चटनी। मेरे पास आज धनिया पुदीना का चटनी अवेलेबल नहीं है, आपके पास अगर है आप उसको भी इसमें ऐड कर सकते हैं, पर इमली वाला चटनी को बिल्कुल स्किप मत कीजिएगा, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आती है।
अब इसमें ऐड कर दिए हैं काला नमक और इसे कर लेते हैं अच्छे से मिक्स। आपके पास अगर इमली वाला चटनी नहीं है तो आप ऐसे इमली को पानी में थोड़ा सा घोल लीजिए और उसी का पानी इसमें ऐड कर दीजिए। मैंने जो मिक्सचर बनाया उसे एक सर्विंग प्लेट में निकाल लेते हैं। आप चाहो तो ऐसे भी इसे खा सकते हो, ये ऐसे भी बहुत टेस्टी लगती है। पर मुझे इसको थोड़ा और चटपटा बनाना है तो इसीलिए इसके ऊपर डाल देते हैं थोड़ा सा चॉप्ड किया हुआ प्याज, चॉप्ड धनिया पत्ती, चॉप्ड किया हुआ टमाटर। आप अगर ज़्यादा तीखा खाना पसंद करते हो तो और हरी मिर्च इसमें ऐड कर सकते हो। अब इसमें डाल देते हैं भुना हुआ जीरा पाउडर और थोड़ा सा चाट मसाला। अब मैंने इधर लिया है दही। दही में थोड़ा सा चीनी और काला नमक डाल के अच्छे से मैंने फेंट लिया है। अब इसे इसके ऊपर डाल देते हैं। पहले टू से थ्री टेबलस्पून दही ऐड करना है, बाद में आप चाहो तो और भी ऐड कर सकते हो। दही से ये आलू चाट में बहुत ही अच्छा टेस्ट आती है। दही के बाद इसमें ऐड करना है फिर से इमली वाला चटनी। मुझे ये चटनी बहुत पसंद है। इसी चटनी के वजह से ही खट्टा मीठा एक बहुत अच्छा टेस्ट आता है। अब इसमें ऐड कर देती हूँ थोड़ा सा और मिक्सचर। एकदम ठेले जैसा बनाने वाले हैं हम इस आलू चाट को। ठेले में जैसा आलू चाट मिलता है उससे भी कई गुना अच्छा टेस्ट देगा ये वाला आलू चाट। तो फिर से इसके ऊपर डाल देते हैं थोड़ा सा दही। दही ऐड करने के बाद इसे और खूबसूरत दिखने के लिए हम इसमें ऐड करेंगे अनार के दाने। इससे टेस्ट भी अच्छा आता है और इसका लुक्स भी एकदम बढ़िया हो जाता है। तो आपको शायद देखने के बाद मुंह में पानी आ जा रहा है। ये है ही ऐसी रेसिपी जो किसी के मुंह में भी पानी ला सकता है। आपको अगर तीखा चटपटा कुछ खाने का मन हो रहा है तो आप फटाफट से ये रेसिपी बना लीजिए।